दोस्तो प्रतेख हिंदु को अपने जीवन काल में चार धाम की यात्रा जरूर करनी चाहिए ऐसी माननेता है कि चार धाम की यात्रा करने से मौच की प्राप्ति होती है तो दोस्तो ज़िए आप लोग भी चार धाम की यात्रा करना चाहते हैं तो आप लोगों के लिए IRCTC लेकर आए एक सांदार टूर रुपए के तो दोस्तो पूरी जानकारी के लिए लास्ट तक वीडियो पर जरूर बने रहें उफ्यर के सुब्दा मिले इस की बात करें तो आप लोगो को तो में नाइट इस्टे करने के लिए और धर्मसाला या गश्टह। – लिए खास्ता है ल servicio के लिए एक नहीं मिलने वाली तो आप लोगो को lunch किसी भी दिन नहीं मिलेगा, इसके लाव़ इस tour package में helicopter, subtle charges, pony charges, helper charges और pilkhes charges सामिल नहीं हैं, इसके लाव़ यह किसी भी monument या टेंपल में कोई इंट्रीड tickets लगता है तो उसका चार्ज भी आपको लाव़ इन यापको इपकर इनके लिए आपको ही पे करना पड़ेगा टूर पेकर से कोई भी हल्प नहीं मिलेगी दोस्तों आप लोगों की है फ्लाइट जर्नी बोपाल से दिलही और दिलही से बोपाल के लिए होने वाली है आप लोगों की जर्नी कुछ इस प्रकार से होने वाली है बोपाल से दिलही दिलही से हरिद्वार, हरिद्वार से बार कोट, बार कोट से जानकी चट्टी, जानकी चट्टी से एमनोत्री, एमनोत्री से उत्तरकाशी, उत्तरकाशी से गंगोत्री, गंगोत्री से गुप्तकाशी, गुप्तकाशी से सोन प्रयाग, सोन प्रयाग से केदारनाथ, केदारना पर अपना नवार है रेजिस्ट्रेशन के लिए आप लोग को description पर website का link मिल जाएगा यहां पर जाकर के आप लोग अपना पना स्वय रेजिस्ट्रेशन कर सकते हैं आप लोग की लिए contact number दे के हैं अगर आप लोग को booking कोई प्राब्लम होती है या इस टूर पेकेज सम्मझनित आप लोग और भी जानकारी चाहिए तो आप लोग यहाँ से लप ले सकते हैं अब बात करते हैं कि इस टूर पेकेज में आप लोग का कितना चार्ज लगने वाला है तो सिंगल सेयर पर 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 संचार्ज तो दोस्तो यह तीश टूर पेकेज के मातपून जानकारी अगर आपनों के जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज कुछ तो मिला चैनल को सब्काइब लाइक और शेयर करना बिल्कुल न बोलें तो दोस्तो मिलते हैं इस टूर पेकेज में जये इंदा आपके दिन सुगो